मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। hello dosto, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल भुखारा की रेसिपी, जो कि एक इजी रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये बड़े साबुत काले माह जो होते हैं वो दाल ले ली थी। इसे मैंने 5-6 घंटे के लिए भिगो कर रख लिया था। अब मैं इसे उबालने के लिए प्रेशर कुकर में डाल रही हूँ। ऊपर से मैंने इसमें 2 बड़े गिलास पानी के डाल लिए हैं, नमक और थोड़ा सा तेल डाल लिया है ताकि दाल में उफान ना आए और दाल बाहर ना निकले। और ढक्कन बंद करके मैं इसे 5-6 सीटी आने तक पका लूँगी। अब ये देखिए दाल हमारी उबलकर तैयार हो चुकी है। आप इसे ओवरनाइट कुक भिगो कर रखें तो ये ज़्यादा अच्छी बनती है। अब इसके लिए मैंने ले लिया है 1 गिलास दूध, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, मेथी के दाने, 2 साबुत लाल मिर्च, दालचीनी, जीरा, एक बड़ा प्याज कटा हुआ, 5-7 लहसुन की कलियां, 2 टमाटर, 2-3 हरी मिर्चें और हरा धनिया। तो तड़के के लिए सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया है फॉर्चून रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसे देसी घी के साथ भी छोंक सकते हैं। तो तेल गर्म होने पर मैंने इसमें तेज़पत्ता और ये खड़े मसाले, मेथी, साबुत जीरा, बड़ी इलायची, दालचीनी और 2 साबुत लाल मिर्चें, इन सभी को इसमें डाल दिया है। अब इनके अच्छी तरह मसालों के गर्म हो जाने पर मैं इसमें कटा हुआ प्याज और जो लहसुन लिया था वो भी डाल लूँगी और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। प्याज जो है इसे आपने अच्छी तरह पका लेना है जब तक कि ये अच्छी तरह ब्राउन ना हो जाए। अब ये देखिए प्याज हमारे पककर तैयार हो चुके हैं। अब मैं इसमें 2 टमाटर लिए थे मैंने मीडियम साइज़ के और 2-3 हरी मिर्चें वो काट कर इसमें ऐड कर लिए हैं और इन्हें भी अच्छी तरह से चला लेना है।
ऊपर से मैंने इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल लिया है, क्योंकि नमक पहले भी डाला हुआ था, तो आप अपने हिसाब से रखें। हल्दी पाउडर 1 टेबलस्पून और धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून। इन सब चीज़ों को डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और टमाटरों को हल्के हाथों से मैश कर लेना है। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी लगा दिया है ताकि हमारे टमाटर जो हैं वो अच्छी तरह से पक जाएं। और ढक्कन लगा के मैं थोड़ी देर इसे ऐसे ही पकने दूँगी। अब 1-2 मिनट बाद मैंने ढक्कन खोल दिया है और इन टमाटरों को अच्छी तरह से पका लेना है जब तक ये तेल छोड़ने ना लगे। ऊपर से मैंने इसमें अब थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है, बिल्कुल थोड़ी डालनी है टेस्ट के लिए, और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेना है। और जो दाल बची उबाल कर रखी हुई थी मैंने, उसको अच्छी तरह से मैश कर लिया है मैंने और इसमें मिक्स कर दिया। इस दाल का फ्लेवर जो होता है वो मखनी दाल की तरह ही आता है। और ये देखिए मैंने अब जो प्रेशर कुकर में बाकी बची हुई दाल थी वो भी इसमें ऐड कर ली है और इसे अच्छी तरह से चला लेना है 2-4 मिनट तक। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर लिया है ताकि धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छी तरह से आ जाए। 2-3 मिनट तक इसे ऐसे ही पकाना है। इस दाल को ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब ऊपर से मैं इसमें 1 गिलास दूध डाल रही हूँ। ये दाल गाढ़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। और दूध डाल के भी मैंने इसे जब तक ये खोलने न लगे तब तक पका लेना है। अब मैं थोड़ी देर इसके लिए ढक्कन लगा दूँगी। और ये देखिए दाल हमारी उबलने लग चुकी है।
और ये अच्छी तरह से मिल चुकी है और बनकर तैयार हो चुकी है। अब मैं गैस बंद कर दूंगी। और दूसरे तड़के के लिए मैंने ये कड़छी पे थोड़ा सा एक छोटा चम्मच सरसों का तेल ले लूँगी और इसे अच्छी तरह गर्म होने पर मैं इसमें थोड़ी सी देगी मिर्च, ज़्यादा नहीं लेनी है, सिर्फ कलर के लिए और फ्लेवर के लिए थोड़ी सी डालनी है, और थोड़ा सा गरम मसाला पिसा हुआ वो डालकर इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और थोड़ा सा मैंने इसमें चलाने के बाद गर्म होने पर ये देखिए दाल में ऐसे डालना है और इसे मिला लेना है अच्छी तरह और ऊपर से फिर ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो दोस्तों हमारी दाल बनकर तैयार हो चुकी है। यकीन मानिए खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसे आप चाहे चावल के साथ खाओ या रोटी के साथ अच्छी बनती है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर बनाएं और बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you for watching.